नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका इस नए वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि हम स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉनिक मीटर जिसमें इसकी स्पेसिफिकेशन दी हुई है। और पर्टिकुलरली अगर हम टेम्परेचर देखें तो यहाँ पे इसका रेफरेंस टेम्परेचर दिया है 27 degree Celsius. Electronic meter बिजली विभाग के द्वारा लोगों को घरों में लगाया जाता है, जिससे कि मीटर रीडिंग ली जाती है। तो आजकल सोशल मीडिया में ये फैला हुआ है कि अगर जो टेम्परेचर है वो 27 डिग्री सेल्सियस से कम या ज़्यादा है तो ये मीटर गलत रीडिंग देगा। और इस खबर के फैलने से उपभोक्ता काफ़ी परेशान हो गए हैं। उन्हें लग रहा है कि अभी गर्मी का मौसम है, टेम्परेचर 46 डिग्री सेल्सियस है और यहाँ पे 27 डिग्री सेल्सियस से लिखा हुआ है, तो उन्हें लग रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारा बिल ज़्यादा आ रहा है। तो ये बिल्कुल ही गलत खबर है। तो आइए जानते हैं बिजली मीटर प्लेट पर लिखे 27 डिग्री का सच। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है इस आर्टिकल में कि पूरे देश में खबर बहुत ज़ोरों से फैली है कि विद्युत उपभोक्ता के परिसर पर जो बिजली मीटर लगे हैं उसके प्लेट के ऊपर 27 डिग्री सेल्सियस लिखा है। इसका मतलब मीटर उसके ऊपर या जब टेम्परेचर जाएगा तो मीटर की गुणवत्ता खराब हो जाएगी और मीटर तेज़ भागेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और उपभोक्ताओं को इसमें परेशान होने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मीटर के प्लेट पर जो 27 डिग्री सेल्सियस लिखा जाता है उसका मतलब यह होता है कि मीटर जिस फैक्ट्री में बनाया गया है वहाँ कमरे का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस रखा जाता है। और जहाँ तक सवाल है मीटर किस तापमान तक सही काम करेगा, तो सभी उपभोक्ताओं को मैं यह बताना चाहूँगा कि सभी मीटर नियम और मानक के अनुसार माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से पचपन डिग्री सेल्सियस के बीच काम करते हैं और माइनस टेन डिग्री सेल्सियस और पचपन डिग्री सेल्सियस के बीच में किसी भी टेम्परेचर पर मीटर की रीडिंग एक्यूरेट होती है। तो इसलिए उपभोक्ताओं को इस खबर से बिल्कुल परेशान नहीं होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा।